कुर्णी की जनता को महागडबंधन पे पूरा भरोसा था कि भारती जनता पार्टी के नेता अभी से बॉकलाहट में हैं चुकि उन्हें पता है कि वो कुर्णी बुरी तरीके से हारेंगे कि कुर्णी की जनता को महागडबंधन की तरफ से हम धन्यवाद देते हैं कि आपने जम कर महागडबंधन के पक्ष में वोटिंग कर रहा है जिसका नतीजा है कि भारती जनता पार्टी के नेता अभी से बॉकलाहट में हैं और अनर्गल ब्यानबाजी कर रहे हैं चुकि उन्हें पता है कि वो कुर्णी बुरी तरीके से हारेंगे इसलिए ऐसे इससे सच से कोई वास्ता नहीं है कुर्णी महागडबंधन जीत रही है कुर्णी के जनता को महागडबंधन पर पूरा भरोसा था इसलिए भारती जनता पार्टी के नेता अनर्गल ब्यानबाजी कर रहे हैं कि आपने जम कर महागडबंधन के पक्ष में वोटिंग कर रहा इसलिए ऐसे टिपणी कर रहे हैं कि हार के बाद बोलने का एक इसपेस बशा रहे हैं वो कहीं कहीं कुछ political party जब चुनाओ हार जाती है तो ऐसे ही अब टिपणी करती है मतदान के बाद तो भारती जन्ता party के नेता बौकलाहत में अनरगल ब्यानबाजी कर रहे हैं इससे सच से कोई वास्ता नहीं है, कुर्णी महागडबंधन जीत रही है, कुर्णी की जनता को महागडबंधन पे पूरा भरोसा था, इसलिए भारती जनता पार्टी के नेता अनरगल ब्यानबाजी कर रहे हैं, कि आपने जम कर महागडबंधन के पक्ष में वोटिंग करा है जिसका नतीजा है, कि भारती जनता पार्टी के नेता अभी से बौकलाहट में हैं, और अनरगल ब्यानबाजी कर रहे हैं, चुकि उन्हें पता है, कि वो कुर्णी बुरी तरीके से हारेंगे, इसलिए ऐसे टिपणी कर रहे हैं, कि हार के बाद बोलने का एक स्पेस बशा र रहे हैं, कुर्णी महागडबंधन जीत रही है, कुर्णी के जनता को महागडबंधन पर पूरा भरोशा था, इसलिए भारती जनता पार्टी के नेता अभी से बौकलाहट में हैं, और अनरगल ब्यानबाजी कर रहे हैं, चुकि उन्हें पता है कि वो कुर्णी बुरी तरी कर रहे हैं कि हार के बाद बोलने का एक स्पेस बशा रहे हैं वो कहीं कहीं कुछ पॉलिटिकल पार्टी जब चुनाव हार जाती है तो ऐसे पड़ी करती है मतदान के बाद तो भारती जनता पार्टी के नेता बॉकलाहत में अनरगल ब्यानबासी कर रहे हैं इससे सच से कोई वास्ता नहीं है कुर्णी महागडबंधन जीत रही है कुर्णी के जनता को महागडबंधन पे पूरा भरोसा था इसलिए भारती जनता पार्टी के नेता अनरगल ब्यानबासी कर रहे हैं